हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज मैं vermact 6 Tablet की जानकारी लेकर आई हूँ और इससे पहले मैं आपको एक बार फिर याद दिला दूँ, अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। तो आइए हम vermact 6 Tablet के बारे में बात करते हैं। यह लाइफ स्टार कंपनी द्वारा निर्मित है और इसमें ivermectin शामिल है। यह एक antiparasitic दवा है। यह आंत्रपथ, त्वचा और आँखों के परजीवी संक्रमण का इलाज करने के लिए उपयोग किया जाता है। सामान्य तौर पर इसे खाली पेट लिया जाता है। अपने संक्रमण से छुटकारा पाने के लिए आमतौर पर इसे केवल एक बार लेने की आवश्यकता होती है। हालांकि यदि इसे लेने के बाद बेहतर महसूस नहीं करते हैं तो इसके लिए डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। और दवा से सब अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए बहुत सारे तरल पदार्थ पिएं और इस दवा को लेने पर कैफीन से बचें। इस दवा की खुराक और अवधि में अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार लें। इसे लेने से पहले एक गिलास पानी ज़रूर लें। तो फ्रेंड, इस तरह से यह दवा त्वचा के संक्रमण, बालों के संक्रमण, सूजन संबंधी रोग और फाइलेरिया से उत्पन्न कृमि संक्रमण, सूची कृमि संक्रमणों और पराश्रयी निमेटोड कीड़े की आंतों में संक्रमण, चेतक कृमि का संक्रमण और बढ़े हुए अवयव जैसे लक्षणों के उपचार, नियंत्रण, रोकथाम और सुधार के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके कुछ दुष्प्रभाव हो सकते हैं लेकिन हमेशा नहीं होते हैं। अगर कब्ज, रूखी त्वचा, त्वचा की खुजली, गले में खराश, थकान, मतली, जोड़ों का दर्द, पेट में दर्द या आँखों में जलन, उल्टी और दस्त, पीड़ा या चक्कर आना, बुखार या फिर त्वचा पर जलन महसूस होना या सिर दर्द, हृदय की गति में वृद्धि, कुछ इस तरीके के दुष्प्रभाव होते हैं तो आप तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श करें। साथ ही इस दवा को प्रयोग करने से पहले अपने चिकित्सक को अपनी वर्तमान दवाओं, अनिर्देशित उत्पादों जैसे विटामिन, हर्बल सप्लीमेंट, एलर्जी या पहले से मौजूद बीमारियों और वर्तमान स्थितियों जैसे गर्भावस्था, आगामी सर्जरी आदि के बारे में जानकारी ज़रूर प्रदान करें। कुछ स्वास्थ्य परिस्थितियां दवा के दुष्प्रभावों के प्रति ज़्यादा संवेदनशील बना सकती है। चिकित्सक के निर्देशों के अनुसार ही दवा का सेवन करें और उत्पाद पर प्रिंट किए गए निर्देशों का पालन भी ज़रूर करें। खुराक स्थिति पर आधारित होती है। यदि स्थिति में कोई सुधार नहीं होता है या यदि हालत ज़्यादा ख़राब हो जाती है तो अपने चिकित्सक को बताएं। साथ ही पानी के साथ खाली पेट लेना चाहिए।
और यदि एक ही समय पर अन्य दवाओं या अनिर्देशित उत्पादों का सेवन करते हैं तो यह दवा का प्रभाव परिवर्तित हो सकता है। यह दुष्प्रभावों के प्रति आपके जोखिम को बढ़ा सकता है या इसकी वजह से शायद आपकी दवा अच्छी तरह से काम ना करे। इसलिए उन सभी दवाओं, विटामिन और हर्बल सप्लीमेंट के बारे में अपने चिकित्सक को ज़रूर बताएँ जिनका आप प्रयोग कर रहे हैं। इस दवा को नहीं लेना चाहिए यदि अति संवेदनशीलता, गर्भवती, सी एन एस विकारों या फिर पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चे हैं तो इस दवा को लेना निषेध है। सामान्य तौर पर इसे सप्ताह में एक बार और दिन में एक बार ही इस टैबलेट को प्रयोग की जाने की सबसे सामान्य आवृत्ति के रूप में बताया है। आपको कितने बार इस दवा की ज़रूरत पड़ती है, इस पर अपने चिकित्सक की सलाह का पालन करें। साथ ही प्रतिघात प्रभावों की वजह से कुछ दवाओं को धीरे धीरे कम करने की ज़रूरत होती है या उन्हें तुरंत बंद नहीं किया जा सकता। अपने शरीर स्वास्थ्य और आपके द्वारा प्रयोग की जाने वाली अन्य दवाओं के अनुसार सुझाव पाने के लिए आप डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं। यह अधिकतर मामलों में दी जाने वाली वर्मैक्ट की खुराक है। कृपया याद रखें कि हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है, इसलिए रोग, दवाई देने के तरीके, रोगी की आयु, रोगी का चिकित्सा इतिहास और अन्य कारकों के आधार पर इस दवा की खुराक अलग हो सकती है। तो फ्रेंड, इस तरह से vermact 6 ivermectin tablet की जानकारी यहीं पूरी होती है और आशा करती हूँ कि इसकी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। धन्यवाद।